नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Knowledge Buzzz और आज के वीडियो में हम बात करेंगे Railway ntpc के लिए एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक के सीरीज को हमने शुरू किया है, GK के सीरीज को शुरू किया है और GS के भी हम टॉपिक को कवर करेंगे, जिसमें हम टॉपिक वाइज GK के हर एक टॉपिक को देखेंगे और साथ में प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन देखेंगे और उनके सॉल्यूशन को भी अच्छे से हम जानने की कोशिश करेंगे ताकि हम कुछ एक्स्ट्रा भी नॉलेज गेन कर सके। और क्योंकि आप लोग के लिए एनटीपीसी का जो exam है मोस्ट इंपॉर्टेंट exam है, तो यहाँ पे हम टॉपिक वाइज पहले तो हिस्ट्री को कवर करेंगे और एक GS का भी आपको एक अलग से साथ साथ आप लोग को वीडियो देखने को मिलेगा, ठीक है। और कंबाइंड भी मैं आप लोगों को कोशिश करूंगा कि एक GK के वीडियो को प्रोवाइड करवा दूं, क्योंकि आप लोगों को पता है कि GK यहाँ 40 नंबर का है, तो टॉपिक वाइज GK स्टडी करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और साथ में हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को ही डिस्कस करेंगे ताकि आप लोग को जान सके कि प्रीवियस ईयर कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, और साथ में हम इसके सॉल्यूशन को भी डिस्कस करें, करेंगे क्योंकि आप लोग को ज़्यादा नॉलेज हो सके। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं पहले टॉपिक को, इंडियन हिस्ट्री। और इंडियन हिस्ट्री में जो पहला टॉपिक है सिंधु घाटी सभ्यता, इंडस सिविलाइजेशन। पहला क्वेश्चन देखिएगा। पहले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया कि सिंधु घाटी सभ्यता कितनी वर्ष पुरानी है और दक्षिण, दक्षिण में गंगा घाटी के निचले क्षेत्रों व उत्तर, उत्तर में मालवा तक फैली हुई है। मतलब सिंपल सा पूछा है कि कितनी वर्ष पुरानी है। पहला ऑप्शन आपके साथ सामने है 1000 ईसा पूर्व। ईसा पूर्व मतलब क्या होता है? बिफोर क्राइस्ट होता है। और अभी जो हम लोग कैलकुलेट करते हैं वो एडी में कैलकुलेट करते हैं, जैसे 2001, 2020 एडी, ठीक है ना। उससे पहले जो होता था 2000 साल से पहले, उसको बोला जाता था बीसी, बिफोर क्राइस्ट, मतलब ईसा पूर्व, ईसा मसीह के जन्म के पहले। तो पहला ऑप्शन है 1000, दूसरा ऑप्शन है 5000 ईसा पूर्व, तीसरा ऑप्शन है 3000 ईसा पूर्व और चौथा ऑप्शन है 8000 ईसा पूर्व। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, मतलब 3000 ईसा पूर्व। और ये क्वेश्चन ग्रुप डी में पूछा जा चुका है। चलिए यहाँ पे देखिएगा ऑप्शन नंबर सी, सिंधु घाटी सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता भी कहा जाता है, ये इंपॉर्टेंट है। इस सभ्यता का नामकरण हड़प्पा नामक स्थान जहां यह संस्कृति पहली बार खोजी गई थी के नाम पर रखा गया है, ये भी लाइन इंपॉर्टेंट है। यह स्थल रावी नदी के तट पर स्थित है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसकी खोज 1921 में दयाराम साहनी, ये भी पूछा जाता है कि कब की गई थी, किसने की थी, दयाराम साहनी ने की थी। इस हड़प्पा स्थल की वर्तमान भौगोलिक स्थिति पाकिस्तान के माउंट गोमरी जिले में है, ठीक है, ये भी पूछा जा सकता है। उसके बाद कुछ अन्य सभ्यता के बारे में बताया गया, बट यहाँ पे बाकी सब सभ्यता उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। चलिए क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं। डैश का विकास 5000 बीसी में हुआ था। मलबे और मलबे के दक्षिण की ओर और उत्तर के की गंगा घाटी की पूरे तलहटी के क्षेत्र में हुआ था। तो सेम क्वेश्चन पूछा गया है, वहां यहां बोला गया 5000 बीसी ईस्वी, 5000 बीसी ईस्वी, ठीक है। यहाँ 5000 वर्ष कहने का मतलब है, तो मैंने बताया था कि 3000 प्लस में 2000 अभी हो गया, बिफोर क्राइस्ट 3000 और अभी कितना हो चुका है 2000, मतलब टोटल 5000 साल पहले सिंधु घाटी सभ्यता का विकास हुआ था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर अभी मैंने बताया, सही आंसर क्या हो जाएगा, सिंधु घाटी सभ्यता का विकास हुआ था 5000 वर्ष से पहले, ठीक है। अब सिंधु घाटी के बारे में तो हम लोग सब कुछ जान चुके हैं और क्वेश्चन भी जो मैंने पहले बताया था उसी बेसिस पे आपसे पूछा जाएगा। आगे देखिएगा, एक ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन नंबर 3। हड़प्पा सभ्यता 2500 बीसी के आसपास विकास किया था। आज हम क्या कहते हैं, हड़प्पा सभ्यता को क्या बोला जाता है? पाकिस्तान और अफगानिस्तान, पश्चिमी भारत और पाकिस्तान, अफगानिस्तान और पश्चिमी भारत और भारत और चीन। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा पश्चिमी भारत और पाकिस्तान हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर, ठीक है। तो ये भी आप लोग को याद रखना है कि कहाँ पे हुआ था। तो आप लोग को पता होगा कि जो सिंधु घाटी सभ्यता का कुछ हिस्सा है वो भारत में ही भी है, मतलब गुजरात के साइड भी है, ठीक है ना। तो ये सब क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि कहाँ पे विकास हुआ था, तो पश्चिमी भारत और पाकिस्तान में। मैंने आप लोगों को बता दिया कि हड़प्पा सभ्यता कितनी वर्ष पुरानी थी, तो हड़प्पा सभ्यता पच्चीस हजार, पच्चीस सौ, सॉरी, पच्चीस सौ बीसी के आसपास विकसित हुई थी। इससे सभ्यता का विस्तार कहाँ था, मैंने बता दिया आपको, रावी नदी के तट पर, पाकिस्तान की कौन से जिले में था ये भी मैंने बता दिया। दयाराम साहनी ने इसका कब खोज किया था ये भी मैंने बता दिया 1921 में। चलिए क्वेश्चन नंबर 4 को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 में आपसे पूछा गया है यहाँ पे, भारत का सिंधु, सिंधु घाटी सभ्यता के जन्म से शुरू होता है जो लगभग डैश में अस्तित्व आया था। कब अस्तित्व में आया था सिंधु घाटी सभ्यता, उसी क्वेश्चन को घुमा के पूछा गया है। तो अभी मैंने बताया 2500 ईसा पूर्व, ठीक है, 2500 बीसी। आगे देखिए, सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता क्या थी? तो पहला ऑप्शन देखिएगा, वस्तु विनिमय प्रणाली, स्थानीय परिवहन प्रणाली, ईंटों के बने भवन, प्रशासनिक प्रणाली। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का सही आंसर मैंने बता दिया आपको कि वहां पे ईंट के बने भवन होते थे, ईंट के बने भवन, ठीक है ना। चलिए इसके सॉल्यूशन को देखते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता ईंट के बने भवन थे। यह विश्व में, विश्व में, विश्व की प्राचीन नदी घाटी सभ्यताओं में से प्रमुख है। मतलब नदी के किनारे यह सभ्यता बसा हुआ था।
ईंटों का प्रयोग सब, सभी हड़प्पा बस्तियों में किया जाता था। इस समय की ईंटों के एक निश्चित अनुपात होती थी, चार अनुपात दो अनुपात एक अनुपात में ईंट होते थे, मतलब एल बी एच, ठीक है ना, क्योंकि थ्री डायमेंशन होगा तो तीनों डायमेंशन होने चाहिए यहाँ पे। आगे देखिएगा, सिंधु घाटी सभ्यता, ये एनटीपीसी का क्वेश्चन है। सिंधु घाटी सभ्यता कैसा था, तो ये पूछा जाता है। पहला ऑप्शन है ताम्र युगीन, दूसरा ऑप्शन है लौह, तीसरा ऑप्शन है अक्षय और चौथा ऑप्शन है यहाँ देखिएगा कांस्य। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? कांस्य, ऑप्शन नंबर डी। सॉल्यूशन को देखते हैं, उससे और भी कुछ नॉलेज होगा हम लोग को। सिंधु घाटी सभ्यता को कांस्य युगीन सभ्यता भी कहा जाता है। इस सभ्यता को पहली बार पहली बार कांस्य धातु का प्रयोग, इस सभ्यता में पहली बार कांस्य धातु का प्रयोग किया गया था, जो कि तांबे और टीन का मिश्रण था। सिंधु सभ्यता के 1400 केंद्र को खोजा जा चुका है, जिसमें 925 केंद्र भारत में है और यह सभ्यता सिंधु और इसकी सहायक उसकी सहायक नदियों के पास आसपास विस्तृत है। तो यहां से भी इंपॉर्टेंट पॉइंट खोजे पूछे जा सकते हैं। आगे देखिए, सिंधु सभ्यता के लोग डैश बनाने के लिए तांबे और टीन का मिश्रण का प्रयोग करते थे। तो आपको बताना है, तो सभी को आंसर पता होगा। अभी मैंने बताया तांबे तांबे और टीन का मिश्रण का प्रयोग कांस्य बनाने के लिए किया जाता था यहाँ पे, क्योंकि इस सभ्यता को कांस्य युगीन सभ्यता भी कहा जाता था। तो ये आप लोगों को पता चल चुका है। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर आठ, निम्न में से कौन सा घाटी सभ्यता का महत्वपूर्ण स्थान नहीं है? फिर से सुनिएगा, निम्न में से कौन सा सिंधु घाटी सभ्यता का महत्वपूर्ण स्थान नहीं है? कालीबंगा, हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, आजमगढ़। ग्रुप डी का ये क्वेश्चन पूछा गया है और सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। मतलब यहाँ पे आजमगढ़ जो है ना, सिंधु घाटी सभ्यता से रिलेशन नहीं है इसका। चलिए देखते हैं इसके सॉल्यूशन को देखते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता या सिंधु घाटी सभ्यता एक नगरीय सभ्यता थी, ठीक है ना। सिंधु घाटी सभ्यता के प्रमुख स्थल कौन कौन थे? मोहनजोदड़ो, हड़प्पा, चुन चुहुद्रो, लोथल, बनवाली, धौलावीरा और रानीगढ़ी और कालीबंगन। ये सब आपसे पूछा जा सकता है, ये आप लोग को याद रखना चाहिए। अर्थात सिंधु सभ्यता में आजमगढ़ का कोई भी स्थान नहीं था, तो इसलिए सही आंसर क्या हो जाएगा? आजमगढ़। चलिए आगे देखते हैं। मोहनजोदड़ो का नाम का अर्थ क्या होता है? यहां पूछा गया मोहनजोदड़ो नाम का अर्थ डैश में मुर्दों का टीला है, फारसी में, उर्दू में, हिंदी में या फिर सिंधी भाषा में। तो आप लोग याद रखिएगा मोहनजोदड़ो का मतलब क्या होता है? मृद मृत व्यक्तियों का टीला, ठीक है ना। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, मतलब सिंधी भाषा में सिंधी भाषा में बोला गया इस चीज को, ठीक है ना। तो ये आप लोग याद रखिएगा और ये ग्रुप डी में पूछा जा चुका है। इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन देखते हैं। सिंधु भाषा मोहनजोदड़ो का अर्थ होता है मृतकों का टीला। यह दुनिया का सबसे पुराना नियोजित और उत्कृष्ट शहर माना जाता है। यह सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे परिपक्व शहर है। यहाँ नगर वर्तमान में पाकिस्तान के सिंधु नदी के किनारे स्थित है। इसका उत्खनन राम रखाल दास बनर्जी ने 1922 में जॉन मार्शल के निर्देश से किया था। तो ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इसका उत्खनन कब हुआ था, तो 1922 में हुआ था मोहनजोदड़ो का उत्खनन। चलिए आगे बताइएगा। क्वेश्चन नंबर टेन, हड़प्पा के लोग निम्न में से निम्न भगवान में से किसकी पूजा नहीं करते थे? शिव की, विष्णु की, कबूतर या स्वास्तिक की? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? विष्णु की। विष्णु की पूजा, विष्णु की पूजा नहीं करते थे, ठीक है ना। ये आप लोग को याद रखना है कि हड़प्पा वासी विष्णु की पूजा नहीं करते थे, ठीक है। अब इस क्वेश्चन के सॉल्यूशन को देखते हैं। मोहनजोदड़ो की एक मोहर पर स्वास्तिक चिन्ह और एक त्रिमुखी पुरुष को सिंहासन पर योग मुद्रा में बैठा बैठाया दिखाया गया है, ठीक है ना, जिससे शिव का आदि रूप माना जाता है, ठीक है। इसका मतलब शिव भगवान की वो पूजा करते थे। इसके दाएं तरफ हाथी एवं बाएं तरफ बाघ है, हाथी और बाघ थे तथा बाएं तरफ गेंडा एवं भैंस का अंकन है। हड़प्पा सभ्यता के लोग धरती को उर्वरता की देवी मानकर इनकी पूजा करते थे। पशु पक्षी, जल, वृक्ष, सर्प, अग्नि आदि की पूजा भी हड़प्पा सभ्यता में ही होती थी। हड़प्पा सभ्यता के लोग भगवान विष्णु की पूजा नहीं करते थे। ये आप लोग को याद रखना है कि हड़प्पा सभ्यता के लोग भगवान विष्णु की पूजा नहीं करते थे, वो शिव भगवान की पूजा करते थे, कबूतर की पूजा करते थे और स्वास्तिक की पूजा करते थे। तो ये तीनों आप लोग को याद रखना है। चलिए आगे देखते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग डैश की पूजा करते थे, अभी मैंने बताया, तो ऑप्शन सुनिएगा, हनुमान, काली, अयप्पा या पशुपति। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? पशुपति की वो लोग पूजा करते थे, ठीक है ना, पशुपति की वो लोग पूजा करते थे। सिंधु घाटी सभ्यता एक नगरीय सभ्यता थी। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग तीन मुख वाले देवता पशुपति की पूजा करते थे। सिंधु घाटी सभ्यता के विशाल जो स्नानगार था मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ है। सिंधु घाटी सभ्यता की भाव, भाव चित्रणात्मक लिपि दाई से बाई ओर लिखी जाती है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जा सकता है, जो लास्ट वाला पॉइंट मैंने बताया। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, धौलावीरा एक पुरातात्विक स्थान है, स्थान किस समय अवधि से जुड़ी हुई है? तो गुप्त अवधि, मगध अवधि, सिंधु घाटी सभ्यता या चालुक्य अवधि। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? सिंधु घाटी सभ्यता, ठीक है ना।
चलिए देखते हैं। धौलावीरा गुजरात के कच्छ जिले में मनहर और मानसहेरा मानसहेरा नदियों के बीच खादिर द्वीप पर स्थित सैधव सभ्यता का एक नगर था। इसकी खोज उन्नीस सौ सड़सठ उन्नीस सौ अड़सठ में में जेपी में देखिएगा उन्नीस सौ सड़सठ उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में जेपी जोशी ने, जेपी जोशी तथा उत्खनन उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में हुआ था धौलावीरा का, ठीक है। डॉक्टर आर एस बिष्ट के निर्देशन में हुआ था ये जो भी हुआ था, मतलब उत्खनन हुआ था इनके इनके निर्देश में हुआ था। चलिए आगे देखते हैं। आगे है वैदिक सभ्यता। सबसे पुराना वेद कौन सा है? तो ये भी आपसे बहुत बार पूछा जाता है और ग्रुप डी में पूछा जा चुका है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऋग्वेद जो है ना सबसे पुरानी वेद है। सबसे पुराना वेद कौन सा है? ऋग्वेद होगा। चलिए इसके बारे में हम कुछ जान लेते हैं। ऋचाओ, ऋचाओं के क्रम में बधे ज्ञान के संग्रह को ऋग्वेद कहते हैं। ऋग्वेद सबसे पुराना वेद है। सब इनमें दस मंडल एक दस सौ अट्ठाईस देखिएगा सूत्र होगा, और यहाँ देखिएगा दस हजार चार सौ बयालीस क्या है, ऋचाएं है। इस वेद के ऋचाओं को पढ़ने, श्लोक लिखा होगा ना, ऋचाओं को पढ़ने वाले पुरोहित ह्रोष्ट कहते हैं। विश्वामित्र द्वारा रचित ऋग्वेद के तीसरे मंडल में सूर्य देवता सूर्य देवता को समर्पित किया गया प्रसिद्ध गायत्री मंत्र भी है। इसके नौवें मंडल में देवता सोम का उल्लेख किया गया। चलिए आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को। ऋग्वेद में ऐसे कितने मंत्र हैं जिनमें अप्रमाणित वलेखित वलेखीय देख लीजिएगा भजन शामिल है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर मैं सीधा आप लोग को बता देता हूं। यहां मैंने आप लोग को बताया था दस सौ अट्ठाईस, ठीक है। इसमें ज्यादा आप लोग को तैयार नहीं करना है, इसमें जो क्वेश्चन मैं बता रहा हूं ना बस इसको तैयार कर लीजिएगा। ऋग्वेद में डैश मंत्र है, कितने मंत्र है अभी मैंने बताया, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। मंत्र मतलब दस सौ अट्ठाईस मंत्र है ऋग्वेद में, गायत्री मंत्र भी ऋग्वेद में ही है, शामिल है। आगे देखिएगा, निम्न में से कौन सा वेद जादुई जादुई अनुष्ठानों और वशीकरण के बारे में बताता है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा अथर्ववेद, सामवेद, ऋग्वेद या यजुर्वेद। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? अथर्ववेद, ठीक है ना। इसमें जादू टोना के बारे में बताया गया। और यहाँ देखिएगा अथर्ववेद को ब्रह्मा वेद, ब्रह्मा वेद भी कहा जाता है। अथर्ववेद ऋषि के नाम पर इस वेद का नाम अथर्ववेद, इस वेद का नाम अथर्ववेद है। इनमें 20 अध्याय 731 बटा सात सौ तीस सूक्त व 5987 मंत्र है। इसमें वशीकरण, जादू टोना, भूत प्रेत और औषधियों से संबंधित मंत्रों का वर्णन है। काशी का प्राचीनतम उल्लेख अथर्ववेद में ही मिलता है, ठीक है। आगे देखते हैं, निम्न में से कौन सा वेद संगीत का वर्णन करता है? ठीक है ना, संगीत के बारे में किस वेद में बताया गया है? तो सामवेद, यजुर्वेद, ऋग्वेद या अथर्ववेद। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा सामवेद। ठीक है ना, इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? सामवेद हो जाएगा। अब यहाँ देखिएगा, सामवेद में पाई जा सकने वाली ऋचाओं का संकलन है, इसे भारतीय संगीत का जनक भी कहा जाता है। इसे पाठ्यकर्ता का पाठ्यकर्ता के बारे में भी इससे से जाना जाता है। चलिए आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को। यजुर्वेद के यूजर क्या लिखा हुआ है? यजुर्वेद में यजुर का अर्थ क्या होता है ये आपसे पूछा गया है। जीवन, प्राकृतिक बलिदान या फिर सत्य। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? बलिदान हो जाएगा। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब इसके बारे में हम लोग जान लेते हैं। यजुर्वेद में यजुर का अर्थ होता है बलिदान। यजुर हिंदू धर्म के एक महत्वपूर्ण ऋषि थे। नहीं, यहाँ देखिएगा क्या लिखा हुआ है, श्रुति धर्म ग्रंथ है। ठीक है ना, यजुर क्या है? हिंदू धर्म में एक महत्वपूर्ण श्रुति धर्म ग्रंथ है। इसमें यज्ञ एवं बलिदान की प्रक्रिया के बारे में बताया गया है। यह हिंदू धर्म के चार प्रमुख ग्रंथों में से एक है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे देखते हैं। आगे पूछा है क्वेश्चन नंबर 19 में, देख सकते हैं कितने क्वेश्चन यहाँ पूछे गए। निम्न में से किस वेद में बीमारियों के उपचार के बारे में बताया गया है? तो अभी मैंने बताया था आप लोग को, अथर्ववेद में बताया गया। ठीक है, इसके बारे में हम जान लेते हैं, ये सब पूछे जा सकते हैं। एनटीपीसी में देखिए पूछा गया, तो सेम क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो मैंने बताया अभी, इन्हीं से क्वेश्चन बनेंगे। अथर्ववेद में बीमारियों के उपचार के बारे में बताया गया है। अथर्ववेद में मनुष्यों के सामान्य विचारों और अंधविश्वास का विवरण मिलता है। इसमें विविध विषयों विषयों में से संबंधित मंत्र तथा रोग निवारण के बारे में बताया गया है। ठीक है ना, विवाह तथा प्रणय गीतों आदि के विवरण सुरक्षित है। ठीक है, तो ये आपसे पूछा जा सकता है, यह अथर्व ऋषि द्वारा रचित है। चलिए आगे देखते हैं। आगे पूछा है, भारत का राष्ट्रीय आदर्श वाक्य सत्यमेव जयते किस प्राचीन भारतीय शास्त्र से उद्गत एक मंत्र है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आप लोग सब जानते होंगे, ऑप्शन नंबर बी है, मुंड कोपनिषद। ठीक है, अब देखिएगा इसके बारे में हम जान लेते हैं। भारत का राष्ट्रीय आदर्श वाक्य क्या है? सत्यमेव जयते, सत्य की हमेशा विजय हो। ठीक है, ये कहां से लिया गया आप लोग को पता है, सम्राट अशोक द्वारा बनाए गए सिंह स्तंभ में सारनाथ से लिया गया है। ठीक है ना, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चलिए क्वेश्चन नंबर 21 को देखते हैं। निम्न में से किस उपनिषद में वसु वसुधैव कुटुंबकम शब्द का उल्लेख किया गया? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर मैं सीधा आप लोग को बता देता हूं, महा उपनिषद में। चलिए आगे देखते हैं।
आगे दोस्तों आपसे पूछा गया क्वेश्चन नंबर 22। क्वेश्चन नंबर 22 में आपसे पूछा गया कि डैश उपनिषदों में से डैश उपनिषद मुख्य माने जाते हैं। तो यहाँ देखिएगा कितने उपनिषद है, तो हम सीधा आंसर देखते हैं 108 उपनिषद है। 108 उपनिषद में 11 उपनिषद क्या माने जाते हैं, मुख्य माने जाते हैं। अब इनके बारे में हम जान लेते हैं। उपनिषद ही समस्त भारतीय दर्शन के मूल स्रोत होते हैं, इन्हें वेदांत भी कहा जाता है। सत्यमेव जयते भारत का राष्ट्रीय आदर्श वाक्य है जो कि मुंडकोपनिषद से लिया गया है। भारतीय इतिहास में मुक्ति, मुक्तिका, मुक्तिका उपनिषद में 108 उपनिषद का उल्लेख मिलता है, लेकिन 11 उपनिषद ही प्रमाणी, प्रमाणिक है उनमें, जिनमें बृहदारण्य, देख लीजिएगा क्या लिखा हुआ, उपनिषद सबसे लार्जेस्ट है और मंडूकोपनिषद सबसे छोटा है जिसमें 12 श्लोक है और छांदोग्य उपनिषद सबसे पुराना है। तो ये जो पॉइंट है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे देखिएगा डैश सबसे पुराना है, तो अभी मैंने तुरंत बताया, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा, Option number D Chandogya Upanishad। आगे देखिएगा, प्रारंभिक भारतीय दार्शनिक के अनुसार प्रत्येक वस्तु डैश से मूल तत्वों से बनी होती है, 2 3 4 5। तो सही आंसर होगा पंचभूत। आप लोगों को पता होगा इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा, पंचभूत, मतलब पांच मूल तत्वों से मिलकर भारतीय दर्शन में सभी पदार्थों के मूल माने गए। आकाश, वायु, अग्नि, जल, पृथ्वी, ये पांच महाभूत माने गए हैं जिनके, जिनके सृष्टि से प्रत्येक पदार्थ बना हुआ है। लेकिन इससे बनने, बने पदार्थ जड़ होते हैं। सजीव बनने, सजीव बनाने के लिए इनको आत्मा चाहिए, ठीक है ना, आत्मा चाहिए। आत्मा को वैदिक साहित्य में पुरुष कहा जाता है। संख्या दर्शन में प्राकृतिक से प्राकृतिक इन्हीं पंचभूतों से मिलकर बना होता है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया क्वेश्चन नंबर 25। क्वेश्चन नंबर 25 देखिएगा क्या पूछा गया है, कोपनिषद में नचिकेता नामक एक किशोर, किशोर और देवता के बीच हुई बातचीत दर्ज है। निम्न में से कौन सा देवता नचिकेता से बात कर रहा है? तो भगवान यम, भगवान शिव, भगवान इंद्र और भगवान कार्तिकेय। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा, भगवान यम। ठीक है, सॉल्यूशन देखते हैं। सॉल्यूशन में देखिए पूछा हुआ है, कोई लिखा हुआ है कोपनिषद में नचिकेता एवं देवताओं यम के मध्य में संवाद दर्ज है। यह कृष्ण यजुर शाखा का उपनिषद है। इस उपनिषद के रचयिता कंठ कठ नामक आचार्य है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर देख लीजिएगा, ये पूछा गया एएलपी के exam में पूछा गया, ठीक है। आगे देखिएगा, आर्य संस्कृति संस्कृति के सर्वोच्च काल में गंगा घाटी के जनपद जो संख्या में डैश से महाजनपद बन गए थे, सोलह, पंद्रह, चौदह और अठारह। इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा छठी शताब्दी शताब्दी ईसा पूर्व में सोलह महाजनपदों का उदय हुआ था। ये सोलहवीं शताब्दी सोलह महाजनपद पूर्व में आर्य संस्कृति के सर्वोच्च काल में गंगा घाटी के सोलह जनपद थे। इन सोलह महाजनपदों का उल्लेख बौद्ध ग्रंथ के अंगुत्तर निकाय और जैन ग्रंथ भगवती सूत्र से मिलता है। इन सोलह महाजनपदों में मगध, वत्स्य, कोसल एवं आवंती सर्व सर्वाधिक प्रसिद्ध थे। ये प्राचीन भारत में राज्य या प्रशासनिक इकाइयों को महाजनपद कहा जाता था। ठीक है, आगे देखिएगा क्वेश्चन नंबर सत्ताईस देखिए, प्राचीन काल में अवध को किस नाम से जाना जाता था? कोसल, कपिल वस्तु, कौशाम्बी और काशी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा कोसल। ठीक है ना। छठी शताब्दी छठी शताब्दी ईसा पूर्व में भारत सोलह महाजनपदों में विभाजित था। प्राचीन काल में अवध को कोसल नाम से जाना जाता था। वर्तमान में यह क्षेत्र फैजाबाद में स्थित है। ठीक है, इसके बाद जैन धर्म स्टार्ट होगा, तो जैन धर्म को हम अगले वीडियो में कवर करेंगे। ठीक है, आज हमने तीन टॉपिक को कवर किया जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो ऐसे ही हम कोशिश करेंगे कि दो से तीन टॉपिक को आप लोग को कवर करवा दे टॉपिक वाइज, जिससे आप लोग को आइडिया हो सके कौन सा टॉपिक कितना इंपॉर्टेंट है। और यहाँ मैं आप लोग को प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन ही करवाऊंगा, ठीक है ना। तो इसके अलावा किसी भी टॉपिक पर आप लोग को वीडियो चाहिए होगा तो आप लोग कमेंट कीजिएगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को प्लीज लाइक करके चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा। आशा करता हूँ कि आज का दिन आप लोग का काफी अच्छा रहे। अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। Thank you.